हिमाचल में बिगड़ा मौसम को लेकर हम बात कर लेते हैं। मौसम विभाग से जुड़ी हुई खबर सामने है। हिमाचल में बिगड़ा मौसम, 30 अप्रैल तक प्रदेश में बारिश और वहीं बर्फबारी के आसार। लाहौल घाटी में बर्फबारी का दौर लगातार जारी है और वहीं तापमान में दर्ज की जा रही है गिरावट। सड़क मार्ग से बर्फ हटाने के काम में भी देरी, आने वाले दो दिनों तक मौसम रहेगा खराब। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं हिमाचल प्रदेश से। आपकी टीवी स्क्रीन पर दो तस्वीरें आपके सामने हैं, एक तरफ शिमला और साथ ही लाहौल की भी तस्वीर आपके सामने है। किस तरीके से बर्फबारी देखने को मिल रही है, आप इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं। मौसम खराब होने की संभावना है और बताया जा रहा है कि 30 अप्रैल तक मौसम खराब रहेगा, बर्फबारी की आशंका जताई गई है। हिमाचल में बिगड़ा मौसम का मिजाज और वहीं 30 अप्रैल तक प्रदेश में बारिश बताई जा रही है, बर्फबारी के आसार। लाहौल घाटी में बर्फबारी का दौर लगातार जारी है और वहीं आप स्क्रीन पर देख सकते हैं तस्वीरों में तापमान में दर्ज की जा रही है गिरावट, सड़क मार्ग से बर्फ हटाने में देरी भी की जा रही है।
खराब रहेगा और इसकी मेन वजह है कि पश्चिम विक्षोभ फिर से सक्रिय हो रहा है और ये पश्चिम विक्षोभ जो है काफ़ी एक्टिव है और मॉडरेट बारिश और बारिश और प्रदेश में कुछ इलाकों में बर्फबारी होगी और इसका असर आज आपको देखने को मिलेगा। ट्वेंटी सिक्स को आप ऑलरेडी आप देख रहे होंगे कि जो चंबा और इसके आसपास के इलाके हैं वहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन हो गया है और इसकी जो है कल इसमें जो है बढ़ोतरी होगी। कल पूरे प्रदेश में इसका असर देखने को मिलेगा और उसके बाद 28 के बाद फिर उनतीस तीस में फिर से पश्चिमी विक्षोभ का असर रहेगा। तो।